हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा आठवीं की हिंदी इकाई दो पार्ट नौ, नहीं इससे कुछ बढ़कर। इसमें हम इसका Explanation देखेंगे। क्वेश्चन आंसर मैं अलग से उसका वीडियो आपको प्रोवाइड करूँगी, ठीक है। सो, इसके कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत जी, इनके बारे में देख लेते हैं। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उन्नीस सौ नाइनटीन हंड्रेड कौसानी अल्मोड़ा उत्तराखंड में हुआ था। मृत्यु 1977 1977, ठीक है। पंत जी को प्रकृति से बहुत लगाव था, नेचर से। प्रकृति सौंदर्य के अनुपम चितेरे तथा कोमल भावनाओं के कवि के रूप में आपकी पहचान है। आप बचपन से सुंदर रचनाएँ किया करते थे। आपको भारतीय ज्ञानपीठ, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, साहित्य अकेडमी पुरस्कार और पद्म भूषण सम्मान से अलंकृत किया गया। इतने सारे पुरस्कार इनको दिया गया है, जितने भी ये सब सारे पुरस्कार, और ये सबसे बड़ा पुरस्कार जो है पद्म भूषण, ये भी इनको दिया गया है। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं वीणा, पल्लव, गुंजन, मानसी, वाणी, सत्यकाम आदि। जो कविता हम पढ़ने वाले हैं वो किसके बारे में है? तो यह गीत है और प्रस्तुत गीत में कवि सुमित्रानंदन पंत जी ने माँ, कृषक यानी किसान, ठीक है, फार्मर्स, कलाकार यानी जो आर्टिस्ट होते हैं, कवि यानी पोएट, बलिदानी जो सेक्रीफाइस करते हैं हमारे देश के लिए, जो शहीद होते हैं, बलिदानी पुरुष एवं लोक के महत्व को स्थापित किया है। आपका मानना है, यानी कि कवि का मानना है कि उपरोक्त सभी व्यक्ति, उपरोक्त यानी जो ऊपर में दिए गए हैं, माँ, कृषक, कलाकार, कवि, बलिदानी पुरुष, इन सब की बात कर रहे हैं। उपरोक्त सभी व्यक्ति समाज, देश के हित में सदैव तत्पर रहते हैं। कौन? ये सभी लोग, ठीक है, समाज और देश के हित में, भलाई में, भलाई के लिए हमेशा तत्पर यानी रेडी रहते हैं। अतः इनकी पूजा से बढ़कर दूसरी कोई पूजा नहीं है, यानी माँ से बढ़कर, क्योंकि माँ ही हमें जन्म देती है। जो किसान होते हैं उनके द्वारा उगाया गया अनाज जो है वही खा के हम अपना पालन पोषण करते हैं। कलाकार जो कलाकार होते हैं, कवि और बलिदानी पुरुष जो हमारे देश की सेवा करते हैं, ये सब की पूजा करना, इन सब का रिस्पेक्ट करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। एक एक करके सबका जितने भी लाइन उनको पढ़ेंगे, उसके बाद एक एक लाइन का हम पैराग्राफ का जितने भी पैराग्राफ है उनका हम अर्थ देखेंगे, भावार्थ देखेंगे। मैंने अलग से पीडीएफ बनाया हुआ है भावार्थ के लिए, ठीक है। और जितने कठिन शब्द हैं उसका भी मीनिंग मैं आपको बताऊंगी। ओके, चलिए देखते हैं। प्रसव वेदना सह जब जननी हृदय स्वप्न निज मूर्त बनाकर, स्तन्यदान दे उसे पालती, पग पग न शिशु पर न्यौछावर, नहीं प्रार्थना इससे सुंदर।
शीत ताप में जूझ प्रकृति से, बहा स्वेद भू रज कर उर्वर, शस्य श्यामला बना धरा को, जब भंडार कृषक देते भर, नहीं प्रार्थना इससे शुभ कर। कलाकार कवि वर्ण वर्ण को, भावतुली से रच सम्मोहन, जब अरुण को नया रूप दे, भरते कृति में जीवन स्पंदन, नहीं प्रार्थना इससे प्रियतर। सत्यनिष्ठ जन भू प्रेमी जब मानव जीवन के मंगल हित, कर देते उत्सर्ग प्राण निज, भूरज को कर शोणित रंजित, नहीं प्रार्थना इससे बढ़कर। चख चख जीवन मधुरस प्रतिक्षण, विपुल मनोवैभव कर संचित। चख चख जीवन मधुरस प्रतिक्षण, विपुल मनोवैभव कर संचित, जन मधुकर अनुभूति द्रवित जब, करते भव मधु छत्र विनिर्मित। नहीं प्रार्थना इससे शुचितर। ये विनिर्मित यानी वापस से बनाना किसी चीज़ को। तो इन सब का कठिन शब्द यहाँ पे दिया गया है, थोड़े बहुत हैं, जो नहीं है वो मैं आपको बता दूँगी। अब चलिए एक एक करके सबका मीनिंग देखते हैं। बहुत ही अच्छी कविता है, बहुत ही अच्छे से आप इसे गा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको इस तरीके से लाइन वाइज पढ़ के बता दिया है। चलिए हम इसका भावार्थ देखते हैं। बच्चों पर जितने कठिन शब्द हैं उसका मीनिंग मैं आपको बता देती हूँ, ताकि आपको जितने कठिन शब्द है उसका मीनिंग आ जाए तो आप उसको अर्थ अगर आता है एग्जाम में तो आप खुद ही बता सकते हो उसका, अगर आपको याद नहीं है तो। लेकिन ये सब अगर आपको पता रहेगा तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। प्रसव यानी क्या होता है? बच्चा जनना यानी बच्चे को जन्म देना, ठीक है। वेदना यानी पीड़ा, दर्द, तकलीफ। जननी सबको पता है ये माता, ठीक है। अगर आपको पर्यायवाची शब्द पूछता है समानार्थी शब्द जननी का या माता का तो आप बता सकते हो। निज यानी अपना, मूर्त यानी साकार करना, पूरा करना, ठीक है। स्तन्यदान यानी स्तनपान कराना, दूध पिलाना, माँ बच्चे को जो दूध पिलाती है उसको बोलते हैं। शीत ताप, शीत मतलब आपको पता है ठंडी, ताप मतलब गर्मी, ठीक है। तो शीत ताप यानी सर्दी गर्मी। स्वेद यानी पसीना, भूरज यानी मिट्टी, भूरज यानी मिट्टी, उर्वर यानी उपजाऊ, फर्टिलाइजर, फर्टि फर्टाइल। शस्य यानी नई कोमल घास, शस्य का मतलब क्या बताया गया है? नई कोमल मुलायम घास जो होती है, नई नई जो घास आती है। श्यामला यानी सांवली, मतलब हरी भरी एकदम। कृषक यानी किसान, शुभकर यानी मंगलकारी, शुभकर यानी मंगलकारी। वर्ण यानी अक्षर, तुली यानी कूची, तुलिका जो ब्रश की तरह होता है। सम्मोहन यानी किसी को मोहित कर लेना, किसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना। अरूप यानी जिसका कोई रूप न हो, कुरूप।
स्पंदन यानी कांपना, एक जो स्पंदन होता है, कप कपाहट जो होती है, कंपन। प्रियतर यानी अधिक प्रिय, बहुत ज़्यादा प्रिय। सत्यनिष्ठ यानी सत्य पर विश्वास रखने वाला, सच्चाई पे विश्वास रखने वाला। उत्सर्ग यानी बलिदान करने वाला, ठीक है, सेक्रीफाइस करने वाला। शोणित यानी रक्त, खून। रंजित यानी भीगा हुआ, रक्त रंजित बोलते हैं ना। शोणित यानी रक्त, खून, रंजित यानी मतलब उससे भीगा हुआ। विपुल यानी अधिक, बहुत ज़्यादा, विपुल मतलब बहुत ज़्यादा अधिक। मनोवैभव यानी मन की महत्ता, मनोवैभव यानी मन की महत्ता। संचित यानी एकत्र, इकट्ठा, इकट्ठा करना। मधुकर यानी भंवरा, ये आपको पूछ सकता है, ठीक है। मधुकर यानी भंवरा, भ्रमर, ये सब उसके पर्यायवाची हैं। अनुभूति यानी संवेदना, अनुभव होना, ठीक है। द्रवित यानी जिसके मन में दया न हो, सॉरी, जिसके मन में द्रवित हो जाना, जिसके मन में दया की भावना आ जाना, पिघला हुआ यानी जिसका मन पिघल जाए। भव यानी जन्म होना, भव यानी होना या जन्म। मधु यानी शहद, छत्र यानी छतरी, विनिर्मित यानी बनाया हुआ, शुचितर यानी अधिक पवित्र। शुच क्या मतलब होता है पवित्र, और शुचितर यानी अधिक पवित्र, ठीक है। अब चलिए एक एक इसका मीनिंग देखते हैं पैराग्राफ वाइज। तो बच्चों मैंने आपको पढ़ के बता दिया और कवि के बारे में बता दिया, कठिन शब्द के मीनिंग बता दिए। अभी हम देखेंगे एक एक पैराग्राफ का मीनिंग। पहला है यहाँ पे, पहला पैराग्राफ है, प्रसव वेदना सह जब जननी हृदय स्वप्न निज मूर्त बनाकर स्तन्यदान दे उसे पालती, पग पग नव शिशु पर न्यौछावर नहीं प्रार्थना इससे सुंदर। प्रसव वेदना यानी मैंने आपको बताया, प्रसव यानी बच्चे को जन्म देने के समय जो पीड़ा होती है वो सब सह के जो जननी होती है, माँ होती है, वो हृदय स्वप्न निज मूर्त बनाकर मतलब कि अपने सपने को साकार करती है, स्तन्यदान अपने स्तन का पान करा के दूध पिला के उसे पालती है। पग पग नव शिशु पर न्यौछावर, पग पग यानी कि हर चीज यहाँ पे अपने पग पग जो नया शिशु है, नया शिशु है, नया बच्चा है, उस पर सब कुछ अपना न्यौछावर कर देती है, सब कुछ। नहीं प्रार्थना इससे सुंदर, इसकी प्रार्थना करना, इसकी पूजा अर्चना करना, इससे सुंदर कुछ भी नहीं है। अब डिटेल में देखते हैं, ये तो मैंने आपको जस्ट एक एक वर्ड के थ्रू बताया। लिखना कैसे है आपको इस तरीके से। प्रस्तुत पंक्तियां नहीं कुछ इससे बढ़कर कविता से ली गई है। इसके कवि सुमित्रानंदन पंत हैं। प्रस्तुत पंक्ति में माँ की महत्ता का वर्णन किया गया है। तो पहला जो पैराग्राफ है वो माँ को डेडिकेट किया गया है, तो इसमें माँ के महत्ता यानी उसके महत्व का वर्णन किया गया है। माता प्रसव वेदना को सहते हुए अपने हृदय के स्वप्न को निज रूप देती है, अपना रूप देती है। अपने दूध का दान कर वह शिशु का पालन पोषण कर उसे बड़ा करती है। वह अपना प्रत्येक क्षण मतलब हर पल, क्षण यानी प्रत्येक क्षण यानी क्या, हर एक पल अपने नवजात शिशु पर न्यौछावर करती है, उस पर कुर्बान करती है। अतः माता की भक्ति व प्रार्थना से बढ़कर जगत में सुंदर प्रार्थना कुछ भी नहीं होता। ठीक है, ये पहला पैराग्राफ था। दूसरा है, शीत ताप में जूझ प्रकृति से बहा स्वेद भूरज कर उर्वर, शस्य श्यामला बना धरा को जब भंडार कृषक देते भर, नहीं प्रार्थना इससे शुभ कर। शीत ताप चाहे ठंडी हो गर्मी हो, उस प्रकृति की जो भी उस टाइम पे बहुत बारिश है, ठंडी है, गर्मी है, उससे जूझते हुए, प्रकृति से जूझते हुए, बहा स्वेद अपने पसीने को बहाते हुए वो क्या करते हैं, भूरज मतलब जो मिट्टी है उसको उर्वर बनाते हैं, यानी उपजाऊ बनाते हैं। शस्य श्यामला बना धरा को, और कैसे कर देते हैं, धरा यानी पृथ्वी, अवनी, धरा, वसुंधरा सब पृथ्वी के नाम है। तो कैसे बनाते हैं उसको, शस्य श्यामला मतलब हरी भरी बना देते हैं। जब भंडार कृषक देते भर, और हरी भरी बनाते हैं, और कृषक क्या करते हैं, खेतीहर क्या करते हैं, पूरे भंडार को अनाज से भर देते हैं। इनकी प्रार्थना से शुभ कर कुछ भी नहीं है। तो अब इसको डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ तक तो सेम ही है, ये लाइन आपको लिखनी है। इसके कवि सुमित्रानंदन पंत हैं। प्रस्तुत पंक्ति में कृषक का महत्व, तो दूसरे पैराग्राफ में किसके बारे में कहा गया है, कृषक यानी जो किसान हैं उनके महत्व को प्रतिपादित किया गया है, उनके बारे में बताया गया है। किसान ठंड व गर्मी में प्रकृति से जूझता रहता है, यानी हैरान परेशान होता रहता है और अपना पसीना बहाकर मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। वह धरती को नई कोमल घास से हरी भरी व समृद्ध बनाकर अनाज की खेती करके भंडारों को भर देता है। वह धरती को नई कोमल घास, यानी घास किसके लिए बोला गया, जो फसल होती है, तो यहाँ पे आप कोमल फसल भी लिख सकते हैं, फसल, ठीक है, कोमल फसल। तो जब चारों तरफ वो उगाते हैं अनाज तो वो घास के जैसे ही लगती है, लेकिन बाद में उसमें कैसे क्रॉप्स आते हैं। तो वह धरती को नई कोमल फसल से हरी भरी, यहाँ घास की जगह फसल लिखोगे तो ज़्यादा बेटर है। वह धरती को नई कोमल फसल से हरी भरी व समृद्ध बनाकर अनाज की खेती करके भंडारों को भर देता है। अतः कृषक की प्रार्थना से बढ़कर अन्य कोई शुभकर प्रार्थना नहीं होती है। थर्ड देखते हैं, कलाकार कवि वर्ण वर्ण को भावतुली से रच सम्मोहन, जब अरूप को नया रूप दे भरते कृति में जीवन स्पंदन, नहीं प्रार्थना इससे प्रियतर। तो कलाकार हों और कवि हों, ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या करते हैं, अपने रंगों से, कलाकार जो होते हैं कलर कलर करने वाले, वो अपनी तुलिका से यानी अपने ब्रश से अपनी भावनाओं और कल्पनाओं को रेखाओं से क्या करते हैं, अरूप को भी नया रूप देते हैं। आप देखते होंगे कभी कोई चीज़ ऐसा लिखते हैं कि जो मतलब कि हमारे दिल में इमोशंस भी ला देता है, गुस्सा भी ला देते हैं, वीर रस भी ला देते हैं, रोना भी आ जाता है। कोई कविता पढ़ के, कोई गाना सुन के, अगर आप देखोगे तो जो गाने होते हैं उसको सुन के कोई रोने लगता है, कोई हंसने लगता है, खुश हो जाते हैं या कोई दुख में रहता है, मतलब अलग अलग टाइम पे आप देखोगे अलग अलग गाने बजाए जाते हैं, अलग अलग ओकेजन्स पे अलग अलग टाइप के, क्योंकि उसमें इमोशंस होते हैं। अब उसका कोई रूप तो नहीं है, वो जस्ट एक लैंग्वेज है, जस्ट उसमें कुछ वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, बट जब हम उसको सुनते हैं, उसको फील करते हैं, तो उसमें किस तरीके से हम खो जाते हैं और उससे हम क्या करते हैं, उससे हम उससे सम्मोहित हो जाते हैं और क्या भरते कृति में जीवन स्पंदन नहीं प्रार्थना इससे प्रियतर। तो यहाँ पे यही बताया गया है कलाकार और कवि के बारे में, यहाँ पे उनको यहाँ पे सम्मान दिया गया है। देखते हैं क्या कहता है यहाँ पे लाइन, कौन सा लाइन है। कवि कहते हैं कि कवि कहते हैं कि कलाकार अपनी रंगों भरी तुलिका, रंगों भरी तुलिका यानी ब्रश, जो ब्रश से ही वो कलाकार अपने आ, कलर करते हैं ना, पेंटिंग वगैरह, तुलिका से, तुलिका यानी ब्रश से अपनी भावनाओं और कल्पना को रेखाओं और रंगों के माध्यम से लोगों को मोहित कर देते हैं। ऐसी ऐसी पेंटिंग्स होती हैं जिनको जो वो बहुत कुछ कहती हैं, उसमें क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, जस्ट कैनवास, पेंट्स और ब्रश का इस्तेमाल होता है और जो कलाकार होता है उसका बुद्धि, उसकी कल्पना ही उसमें होती है और क्या होता है उसमें, लेकिन उसी के माध्यम से वो लोगों को मोहित कर देते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर देते हैं, उस पेंटिंग की तरफ अट्रैक्ट कर देते हैं और वो पेंटिंग बहुत कुछ कहती है। उसी प्रकार जो कवि होते हैं वो वर्ण वर्ण जोड़कर, वर्ण वर्ण यानी शब्द शब्द जोड़कर, अपने भावों को अभिव्यक्ति देकर, अरूप को नया रूप देकर मानो अपनी कृति को जीवन प्रदान करता है। इस तरह इन दोनों की पूजा से अधिक प्रिय किसी और की पूजा नहीं है। तो यहाँ पे किसको यहाँ पे सम्मान दिया गया है? कलाकार को और कवि को। अब देखते हो कि कवि की जो रचनाएं होती हैं किस तरीके से लोगों को हिला देती हैं। जब कोई कविता का पाठ करता है या बहुत अच्छे से गाता है, किसी वीर के बारे में हो, अपने भारत के बारे में हो, तो किस तरीके से हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं ना। सत्यनिष्ठ जन भू प्रेमी जब मानव जीवन के मंगल हित कर देते उत्सर्ग प्राण निज, भूरज को कर शोणित रंजित, नहीं प्रार्थना इससे बढ़कर। तो यहाँ पे सत्यनिष्ठ जो सत्य राह पे चलते हैं, जो सत्य पे अड़ी होते हैं, जो अपने देश के लिए भू प्रेमी यानी जो अपने देश की, अपने देश की मिट्टी के लिए जो लोग, जन मतलब लोग भू प्रेमी होते हैं, मतलब अपने देश के लिए प्रेमी होते हैं, देश के भक्त होते हैं, मानव जीवन के मंगल हित और अपने जीवन को किसमें लगा देते हैं, मानव जीवन के हित में लगा देते हैं, कर देते उत्सर्ग प्राण निज, और अपने निज मतलब अपने प्राण को उत्सर्ग यानी निछावर बलिदान कर देते हैं। भूरज को कर शोणित रंजित, भूरज यानी जो मिट्टी के कण है, मिट्टी है, उसको शोणित रक्त रंजित कर देते हैं, ठीक है। नहीं प्रार्थना इससे बढ़कर जो यानी कि कहा जाता है, कहा गया है इसमें कि जिस तरीके से लड़ाइयाँ लड़ते हैं तो मिट्टी कैसे रक्त से रंजित यानी शोणित रंजित यानी कि पूरा जो मिट्टी होती है वो खून से लथपथ हो जाती है, खून से भीग जाती है, तो उनसे उनकी पूजा अर्चना, उनके आ, मतलब कि उनके प्रार्थना से बढ़कर कुछ नहीं है। सो, यहाँ तक तो सेम लाइन है वही। प्रस्तुत पंक्ति में बलिदानी पुरुष का वर्णन किया गया जैसे हमारे देशभक्त कितने हैं आपको पता ही है छब्बीस जनवरी आने वाली है। तो आपको पता है पंद्रह अगस्त हम की क्यों मनाते हैं छब्बीस जनवरी क्यों मनाते हैं अलग अलग शहीद दिवस क्यों मनाते हैं जो अलग अलग शहीद हुए हैं उनकी पुण्यतिथि हम क्यों मनाते हैं उनका जयंती हम क्यों मनाते हैं आप सबको पता होगा। आज भी हम देखते हैं कि कितने सारे हमारे फौजी जो हैं हमारे सिपाही हमारे सिपाही किस तरीके से अपने अपने को बलिदान करते हैं न्यौछावर करते हैं। तो उनकी वजह से इतने सारे लोग सुरक्षित रह रहे हैं, पूरा देश सुरक्षित रह रहा है तो उनसे बढ़कर पूजा किसकी है? ठीक है, वही यहाँ पे कहा गया है। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कवि ने बलिदानी पुरुष का वर्णन किया गया है, किया है। सत्यनिष्ठता का पालन करने वाला व अपने देशवासियों व मातृभूमि से प्रेम करने वाला बलिदानी पुरुष मानव जीवन के कल्याण हेतु मिट्टी से, मिट्टी को रक्त से भिगोकर स्वयं के मानव जीवन के कल्याण हेतु मिट्टी को रक्त से भिगोकर स्वयं के प्राणों की बलि दे देता है या अपने प्राणों की आहुति दे देता है, अतः ऐसे बलिदानी पुरुष की प्रार्थना से बढ़कर अन्य कोई प्रार्थना नहीं हो सकती। ओके? चख चख जीवन मधुरस प्रतिक्षण विपुल मनोवैभव कर संचित जन मधुकर अनुभूति द्रवित जब करते भव मधुछत्र विनिर्मित नहीं प्रार्थना इससे शुचितर। तो यहाँ पे बोला गया है कि प्रस्तुत पंक्ति में मधुकर यानी भ्रमरों जो भंवरे होते हैं, उनका वर्णन किया गया है। भ्रमर मधुरस को प्रतिक्षण हर एक पल चख कर विपुल मात्रा में मतलब अधिक मात्रा में मधुरूपी मनोवैभव का संचय करते हैं और अपना मधु छत्र बना लेते हैं। जो मधुमक्खियां होती हैं वो क्या करती हैं, थोड़ा चुन चुन के चुन चुन के मतलब यहाँ वहाँ से वो जो फ्लावर्स होते हैं उनके रस को कलेक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे बोला गया है अधिक मात्रा में मधुरूपी मनोवैभव का संचय करते हैं, उसे कलेक्ट करते हैं और अपना मधु छत्र यानी मधु का छत्ता हनी कॉम बना लेते हैं। उसी प्रकार सेम टू सेम उसी तरीके से कलाकार, कवि, बलिदानी पुरुष, कृषक एवं माँ व्यक्ति समाज व देश के हित में सदैव तत्पर रहते हैं। इनका हृदय दूसरों के लिए द्रवित हो उठता है, यानी दिल पिघल जाता है दूसरों की वेदना, दूसरों की तकलीफ को देख के। इनके कारण ही यह लोक महान बन गया है, अतः इनकी प्रार्थना से अन्य कोई पवित्र व शुभ प्रार्थना नहीं हो सकती। तो ये जो लास्ट लाइन है, लास्ट पैराग्राफ है, ये कंक्लूजन है सभी लोगों के लिए जिनको ऊपर में हमने देखा एक एक पैराग्राफ उनको डेडिकेट किया गया है कि किस तरीके से जो भंवरा होता है वो चक चक जीवन मधुरस प्रतिक्षण हर एक पल वो क्या करता है, मधुरस को चखता रहता है और फिर कलेक्ट करता है। क्या कलेक्ट करता है वो, बहुत सारा शहद, जन मधुकर अनुभूत द्रवित। इसी तरीके से बिल्कुल जो मधुकर है, जो मधुकर यानी जो भंवरा है, उसी की तरह जिनके बारे में हमने पढ़ा कौन कौन तो जो वीर होते हैं, माँ होती है, किसान होते हैं, उस, वो भी बिल्कुल इसी तरीके से समाज व देश के लिए हमेशा सदैव तत्पर रहते हैं उसकी भलाई के लिए, दूसरों के लिए उनका दिल पसीज जाता है, द्रवित हो जाता है, करुणा से भर जाता है और इसी कारण ये हमारा देश और ये लोक, ये संसार महान बन गया है। तो ऐसे हमारे देश में बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, जो कि हमारे देश को, हमारे लोक को महान बनाने में प्रयासरत रहते हैं, प्रयत्न करते रहते हैं। सो बच्चों, यहाँ पे मैंने आपको अच्छे समझा दिया। एक और है, मैं आपको वो भी बता देती हूँ। तो ये देखिए, ये भावार्थ है आपके डाइजेस्ट का, तो इसे भी आप देख सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो इसलिए मैं आपको ये भी प्रोवाइड करवा देती हूँ। प्रसव वेदना से लेके इससे शुभकर पूरा यहाँ पे दिया गया है, तो इसमें पूरा सब एक मिक्स है, तो इसके लिए मैंने आपको इसमें से नहीं पढ़ाया, मैंने आपको अपने से करके बताया ताकि आपको एक एक पैराग्राफ वाइज आपको समझ में आए। तो यहाँ पे आप इसका भावार्थ आपको चाहिए तो आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ तक है, आप देख सकते हो उसको भी। क्वेश्चन आंसर का वीडियो मैं आपको अलग से प्रोवाइड कराऊंगी, सो क्वेश्चन आंसर का टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए और उन्हें भी बोलिए चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो लाइक करने के लिए। कोई और वीडियो चाहिए तो आप बिल्कुल इसी तरीके से जैसे आप कमेंट करके बताते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता दिया करो, ये भी आपने कमेंट किया तो मैंने आपके लिए बनाया है, ठीक है।